अस्सलाम वालेकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे novel चाहत के रंग एपिसोड नंबर फोर। और आज के एपिसोड में होने वाला है एक बहुत बड़ा खुलासा, जिसे सुनकर आप यकीनन हैरान रह जाएँगे। तो चलिए और जानते हैं कि क्या है वो खुलासा। सो let's start it. जैसे वो अंदर से एक बड़ी कोठी सजी थी, बाहर से देखकर वो हैरान खड़ी रह गई थी। ये तकरीबन दो एकड़ में फैला हुआ फार्म हाउस था। कोठी के सामने एक बड़ा सा बाग था, जिसके दरमियान सड़क जो गेट तक जाती लॉन को दो हिस्सों में तकसीम किया गया था। एक तरफ फलदार दरख्त लगे हुए थे, अमरूद, जामुन, लीची और आम वगैरह के, जबकि दूसरी तरफ का बाग बेहद खूबसूरत और रंगीन फूलों से सजाया गया था। बाग की तरतीब बेहद आर्टिस्टिक अंदाज में की गई थी। दरमियान में एक फवारा भी लगा हुआ था। एक जलपरी के हाथ में बड़ी सी सीप थी जिससे पानी निकल रहा था। फवारे के अंदर कंवल के फूल तैरते फिर रहे थे और राजहंस का एक जोड़ा भी वहीं मौजूद था। महनम को वो हसीन मंजर मबहूत कर गया था। फलदार बाग से परे उसे हॉर्स राइडिंग का मैदान और साथ में अस्तबल बना भी किसी हद तक नज़र आ रहा था, जबकि दूसरे बाग के कोने पर एक स्विमिंग पूल और उसके पास एक बड़ा सा कमरा बना नज़र आ रहा था, जिसका दरवाज़ा और खिड़कियाँ शीशे की थीं। कमरा तकरीबन सामान के बगैर नज़र आ रहा था। ये जी सैफ़ी बाबा का स्टूडियो है, सफ़िया ने स्टूडियो को गलत तलफ़्फ़ुज़ से अदा करते हुए महनम को बताया था। वो जी यहाँ पर तस्वीरें वगैरह बनाते हैं और जब वो इस कमरे में होते हैं तो उन्हें कोई भी जाकर डिस्टर्ब नहीं करता, बड़ा नाराज़ होते हैं जी। उसके चेहरे पर फैले सवाल का जवाब सफ़िया ने दिया था। महनम एक बार फिर हैरान हुई थी ये जानकर कि सैफ़ी एक मुसफ़्फ़िर भी है और जी घोड़े पालना भी उनका शौक़ है। बड़े महंगे और कीमती घोड़े हैं जी उनके पास, रेस वगैरह में दौड़ाते हैं। सफ़िया ने मज़ीद उसकी मालूमात में इजाफ़ा किया। हम्म, उसने आगे जाने के लिए कदम बढ़ाए थे, लेकिन वो इतने बड़े अहाते का एक ही दिन में सर्वे करने से कासिर थी। सफ़िया के बताने पर वो कोठी के पिछले हिस्से की जानिब चली आई, जहाँ पर एक छोटा सा चिड़ियाघर मौजूद था। कोठी तकरीबन दरमियान में तामीर की गई थी और उसके चारों तरफ कुछ ना कुछ बना हुआ था। महनम वहाँ पर हिरन, चकोर, मोर और मुख्तलिफ नस्लों के तोते देखकर हैरान और खुश भी हुई। स्टूडियो के करीब एक खूबसूरत सा शफाफ पानी से भरा स्विमिंग पूल भी बना हुआ था। एक साइड पर सब्जियों के लिए जगह मुख्तस थी और क्वार्टर्स भी बने हुए थे। वो बस दूर से देखकर ही वापस मुड़ आई थी। काफ़ी वक्त गुजर चुका था। बाकी सर्वे उसने कल पर मुलतवी कर दिया था। अभी उसने अंदर भी कमरों की जांच करनी थी। काका जान ने कहा था कि यहाँ पर आए दिन दावतें वगैरह होती रहती हैं, मेहमान गेस्ट रूम में भी एक दो दिन गुजारते हैं। उसे अगर किसी चीज़ को तब्दील करने या इजाफा करने की ज़रूरत महसूस हो, उसकी लिस्ट बना ले और उसमें पैसे की परवाह ना करे। वो बहुत खुश थे महनम को यूँ काम करता देखकर। बकौल उनके अब वो बूढ़े हो गए थे। इतने बड़े घर बल्कि फार्म हाउस का इंतज़ाम संभालना उन्हें अब मुश्किल लगने लगा है।
अब वो इस सिलसिले में उसकी मदद करेगी तो उन्हें भी आराम हो जाएगा, लेकिन उनका रवैया उसके साथ एक मुलाजिम का सा था। इन सब कामों के लिए तो बहुत सारे नौकर होंगे, उसने वापस आते हुए सफ़िया से पूछा। हाँ जी, तकरीबन पंद्रह बीस तो बन ही जाते हैं, इन सबको काका जान निभाते हैं, सफ़िया ने झट कहा। उसे ये नाजुक सी लेकिन पुरएतमाद लड़की अच्छी लगी थी। और काका जान? कब से जहन में गर्दिश करते सवाल को उसने पूछा। हैं तो वो भी नौकर जी, लेकिन बहुत पुराने हैं, बड़े साहब के वालिद के ज़माने से हैं, बहुत अच्छे और नेक और मालिकों के वफादार हैं। शुरू से ही सारा इंतज़ाम वो संभाले हुए हैं। बड़े साहब उन पर बहुत एतमाद करते हैं और सैफ़ी बाबा को तो उन्होंने ही पाला है। सैफ़ी बाबा उनको बहुत ख़ास दर्जा देते हैं जी, उन्हें कोई भी नौकर नहीं समझता। माहनम को जितनी मालूमात दरकार थी वो उसे मिल चुकी थी। बिला वजह की कुरेद और तजस्सुस उसे पसंद ना था और नौकरों से ज़ाती सवाल तो बिल्कुल नहीं, इसीलिए वो खामोशी से अंदर चली आई। उसका रुख किचन की तरफ था। दोपहर में क्या पक रहा है वो जानना और देखना चाहती थी। वो अभी किचन के दरवाजे में दाखिल ही हुई थी कि किचन से बाहर निकलते तेज़ी से सैफ़ी से टकराते टकराते बची। वो काफ़ी उजलत में लग रहा था। एक साइड से होकर तेज़ी से बाहर निकल गया, लेकिन उसका कंधा फिर भी उसके बाजू से टकरा गया था, मगर वो उसकी तरफ बिल्कुल मुतवज्जा नहीं था। शाम को सैफ़ी बाबा के कुछ दोस्तों की दावत है, खाना वो खुद ही बनाएंगे, इसके मुतालिक हिदायत देकर गए हैं। सबको किचन में मसरूफ़ और अलर्ट देखकर शकूर ने जल्दी से उन्हें बताया। ये सुनकर माहनम अपने बेडरूम में चली आई। ख्वामख्वाह वहाँ पर रहना उसे बेकार लगा था और वैसे भी ज़ोहर का वक्त था। वज़ू करके वो नमाज़ पढ़ने में मगन हो गई थी। असर की नमाज़ अदा करने के बाद ही वो नीचे आई थी। वो अपनी जॉब में कोई कोताही नहीं बरतना चाहती थी। वैसे भी वो ज़िंदगी के साथ समझौता करने वाली लड़की थी। ज़िंदगी जो उसके लिए चैलेंजेस लेकर आई थी वो उसे कबूल कर चुकी थी और इस घर में अपनी हैसियत का तयन भी वो एक हाउस कीपर थी और बस। और जो हाउस कीपर के काम होते हैं वो उसे अंजाम देने थे। कतई इस नज़र से बालातर होकर कि वो इस घर में रहने वाले एक शख्स को बिल्कुल पसंद नहीं करती। आवाज़ें चूँकि किचन की जानिब से आ रही थी, वो काका जान को वहीं पर मुतवक्का होने की वजह से उधर ही चली आई थी, लेकिन किचन का माहौल तो काफ़ी दिलचस्प बना हुआ था। सैफ़ी एप्रन पहने निहायत ही महारत से स्लाइड पर सब्जियां चॉप कर रहा था। उसके हाथ तेज़ छुरी के साथ बर्क रफ्तारी से चल रहे थे। शकूर सिंक में गोश्त धो रहा था और चूल्हे के ऊपर दो अदद हंडियाँ धरी हुई थी। उसे किचन में दाखिल होते देखकर बस एक नज़र सैफ़ी ने उसे देखा और फिर अपने काम में मगन हो गया था। दिल ने दस्तरख्वान बिछाया, दावत इश्क है, है कबूल तो आजा जाना, दावत इश्क है। शकूर उसकी आमद से बेखबर मगन मौके की मुनासबत से गाना गा रहा था। माहनम गाने के बोलों पर गड़बड़ा कर रह गई। अजहर भाईजान कहाँ पर हैं? उसने जल्दी से शकूर से पूछा। वो तो जी घोड़ों की तरफ गए हैं, मसरूफ़ से शकूर ने जल्दी से बताया और माहनम उल्टे पाँव ही बाहर निकली।
बावर्ची कहीं का। सैफ़ी ने एक और खिताब में इजाफा करते हुए बाहर जाती महानम को बगौर देखा और फिर जल्दी से अपने सेलफोन पर किसी का नंबर मिलाकर जल्दी जल्दी कुछ हिदायत देने लगा। शकूर कुछ समझता और कुछ ना समझता अपने काम में मगन रहा। महानम भी यूँ ही चलती हुई फलदार बाग को देखती हुई हॉर्स ग्राउंड की जानिब बढ़ गई, जिसके चारों तरफ़ बाँस का मज़बूत जंगला बनाकर लगाया गया था। वो इस जंगले के करीब आकर यूँ ही खड़ी हो गई थी। घोड़ों की हिनहिनाहट की आवाज़ आ रही थी। उसे इर्द गिर्द की खामोशी और नामहसूस सी चहल पहल मज़ा दे रही थी। वो वहीं रुक गई। काका जान नज़र आ जाते तो वो उन्हें वहीं पर वो लिस्ट थमा देती, जो उसने गेस्ट रूम देखते हुए चंद ज़रूरी अशिया की बनाई थी। ज़िंदगी भी एक पहेली है और जब आप उसे सुलझा लेते हैं तो हैरान रह जाते हैं कि अच्छा इस सवाल में पोशीदा ये जवाब था। उसकी ज़िंदगी भी तो पहेली ही बनती जा रही थी और अब वो ख़ुद को एक फार्म हाउस पर यूँ खड़े इस पहेली का पोशीदा जवाब पाकर हैरान सी खड़ी हुई थी। न जाने फुप्पो का क्या हाल हुआ होगा। और चचा, क्या उनके दिल में मेरे लिए कभी भी रहम नहीं जागा? अपने सफाक रवैये पर वो कभी नादिम नहीं होंगे। वो खामोश सोचों में गलता थी, इर्द गिर्द से अक्सर बेखबर। जब ही उसे अपने बेहद करीब घोड़े की तेज़ हिनहिनाहट सुनाई दी और वो अपने ख्यालात से चौंक कर बेअख्तियार पीछे हटी। ग्राउंड में एक खूबसूरत तवाना ब्राउन कलर का घोड़ा मौजूद था, जिसकी बाग किसी नौकर ने संभाल रखी थी। काका जान उसे देखकर उसके करीब आए। वो मैं यूँ ही आपको देखती इधर चली आई। ये लिस्ट बनाई थी, आपको देना चाह रही थी। वो उनके सवालिया अंदाज पर जल्दी से बोली थी। आपका घर है बिटिया रानी, मैं अभी आता हूँ। सैफ़ी बाबा आ जाएँ ज़रा, ये बहुत अड़ी कर रहा है, काठी नहीं डालने दे रहा, बहुत गुस्सीला है। अब इसे सैफ़ी बाबा ही संभालेंगे। घोड़े की जानिब देखते हुए काका जान ने अपने नर्म लहजे में कहा, घोड़ा बहुत बिदक रहा था, बाग तक नहीं पकड़ने दे रहा था। बेचारे मुलाजिम ने ना जाने कैसी बाग संभाल रखी थी। महानम को इस सारे मंजर में बेहद दिलचस्पी महसूस हुई। ख़ास तौर पर वो इस घोड़े से सैफ़ी को हारते हुए देखने की ख्वाहिशमंद थी। न जाने क्यों, तभी उसे सैफ़ी ग्राउंड में दाखिल होता दिखाई दिया। ब्लू जीन्स के ऊपर सफ़ेद शर्ट, जिस पर उसने ब्राउन स्लीवलेस जैकेट पहन रखी थी। ये लिबास उसके मज़बूत और कसरती जिस्म को बेहद नुमाया कर रहा था। ब्लू जीन्स के नीचे लॉन्ग शूज़ थे और आँखों पर सन ग्लासेस लगाए वो पुर एतमाद चाल चलता ग्राउंड में दाखिल हुआ था। ये इंसान है या छलावा? महानम सोच कर रह गई थी। अभी कुछ देर पहले किचन में बाकायदा शेफ वाला हुलिया बनाए एक माहिर कुक की तरह कुकिंग कर रहा था और अब किसी अंग्रेज़ी फ़िल्म के हीरो जैसा हुलिया बनाए घोड़े की जाने पड़ रहा था। घोड़े पर, ख़ास तौर पर अड़ियल घोड़े पर पहला इंप्रेशन बहुत जानदार पड़ना चाहिए। और तुम डरे हुए से उसकी लगाम थामे खड़े हो, तुम्हें तो वो किसी गिनती में शुमार करने वाला ही नहीं। सैफ़ी ने मुलाजिम के करीब आते हुए कहा और महानम को उसका हुलिया बदलने की वजह अब समझ आई थी।
अजीब बात है, वो बिदबिदाई। दिलचस्पी में मज़ीद इजाफा हुआ था। चाह कर भी वो वहाँ से जा नहीं पाई थी। काका जान भी उसके करीब आकर मुअद्दब से खड़े होकर ग्राउंड की जानिब देख रहे थे। सैफ़ी ने उसकी मौजूदगी को नज़रअंदाज किया हुआ था। उसकी सारी तवज्जो सिर्फ़ अपने घोड़े पर थी। ग्लासेस उतार कर उसने शर्ट के ऊपर के दो खुले बटनों के पास सुड़ से और लगाम मुलाजिम के हाथ से ले ली। घोड़ा बेचैन था और टिक कर खड़ा नहीं हो रहा था। उसकी हिनहिनाहट में गुस्सा और वार्निंग दोनों महसूस किए जा सकते थे। इजी कार्लेस इजी सैफ़ी ने लगाम थाम कर उसे पुचकारा। घोड़ा मजीद बिदका था और महानम को यकीन हो चला था कि वो सैफ़ी को अपनी पीठ पर सवारी का एहसास कभी बख्शने वाला नहीं। एक बार फिर की गई कोशिश पर घोड़े ने अपनी अगली दोनों टांगें उठाकर ज़मीन पर मारी। अगर सैफ़ी बर्क रफ्तारी से एक साइड पर ना हो जाता तो उसकी दोनों टांगें इसके सीने को लगती। मोहनम का दिल धड़का था। ये सब इतना आसान नहीं था जितना वो समझ रही थी। अल्लाह खैर करे, काका जान बेसाख्ता बोले थे। सैफ़ी की छोटी सी पोनी से बाल निकल कर बिखर गए थे, जिसे उसने बेनियाजी से कानों के पीछे उड़सा था। Easy Carlos, easy easy my baby. Saifi उसे प्यार से पुचकार ज़रूर रहा था, लेकिन उसकी बॉडी लैंग्वेज में ख़ास निडरपन और हल्का सा गुस्सा छलक रहा था, जैसे वो घोड़े को बावर करवा रहा हो कि तुमसे ज़्यादा ज़िद्दी और अड़ियल मैं हूँ। लगाम को उसने हल्का, लेकिन फिर भी झटका दिया था। इजी माय बेबी हर हिनहिनाहट के जवाब में सैफ़ी उसे प्यार से पुकारते हुए उसके साथ चक्कर लगा रहा था और फिर कुछ देर की मज़ीद तगोदो के बाद उसने सैफ़ी की ज़िद के आगे हार मान ली थी और सैफ़ी ने पास खड़े मुलाजिम से काठी लेकर उस पर रखते एक ही जुस्त में उस पर सवार होने में देर नहीं लगाई थी। महानम को उसके चेहरे पर दर आई फातिहाना मुस्कुराहट भाई नहीं थी और वो उसी वक्त मुड़ गई और सैफ़ी ने उसके चेहरे पर छाई मायूसी को इतनी दूर से भी ताड़ लिया था, जिस पर उसकी मुस्कुराहट और गहरी हो गई थी। वो और काका जान आगे पीछे ही अंदर दाखिल हुए थे। रास्ते में वो अपनी लिस्ट में शामिल सामान के मुतालिक बताती आई थी और अब उसका इरादा अपने कमरे में जाने का था। काका जान, सैफ़ी ने बारबेक्यू का भी इंतज़ाम कर रखा है। टिक्कों की तैयारी वगैरह वो कर कर गए हैं। दावत का इंतज़ाम स्विमिंग पूल के पास करना है। महानम के लिए उन्होंने हुक्म दिया है कि वो अपनी निगरानी में आपके साथ मिलकर इंतज़ाम देखे और यहीं पर रहे। शकूर ने उसे सीढ़ियों की जानिब बढ़ता देखकर सैफ़ी का पैगाम दोनों को ही पहुँचा दिया था और वो सुनकर खामोशी से वापस पलट आई थी। एक मुलाजमा ही तो हूँ मैं। उसकी शकूर के मुँह से अदा होने वाले हुक्म का लफ्ज़ जो उसने जल्दी से बदला था के मुतालिक सोचते वो काका जान के साथ इंतज़ाम देखने चल पड़ी थी। न जाने क्यों दिल को ठेस सी लगी थी। वो काका जान को इंतज़ाम करते देखती रही। वो उससे मशवरे भी मांग रहे थे और वो उन्हें जहाँ ज़रूरत पड़ती दे भी रही थी। शाम तक तमाम इंतज़ाम मुकम्मल हो चुका था। ढलते सूरज की लाली में स्विमिंग पूल और खूबसूरत फूलों से आरास्ता बाग बेहद भले लग रहे थे।
वो उदास और खोए खोए से अंदाज में मंजर को देखती अंदर चली आई। मुलाजमीन के खाने का वक्त हो रहा था। किचन का दूसरी साइड का दरवाज़ा जो पिछली तरफ़ खुलता था, वहाँ पर सब खाना ले जाने के लिए खड़े थे। शकूर ही सबको दे रहा था। सारा निज़ाम इतने मुनज़्ज़म और अच्छे तरीके से चल रहा था कि उसे कुछ भी तब्दील करने की ख़ास ज़रूरत महसूस नहीं हो रही थी। इसलिए वो बस खामोशी से देख और समझ रही थी। वाकई काका जान अपने मालिकों से बेहद मुखलिस और उनके वफादार थे। मगरिब की नमाज़ पढ़ने की गर्ज से वो अपने कमरे की जानिब चल पड़ी थी, जब ही सैफ़ी मुकम्मल तैयारी के साथ नीचे उतरता हुआ नज़र आया। वो अपनी ब्लैक शर्ट के बाजू पर कफलिंग्स लगाता हुआ उतर रहा था। फ्रेंच हेयर कट बाल थे, शर्ट के अगले दो बटन भी खुले हुए थे, जिनमें गले में पहनी चेन नुमाया नज़र आ रही थी, जिस पर परफ्यूम का बेहद छिड़काव था। वो काफ़ी निक से तैयार हुआ लग रहा था। महनम ने उसे नज़रअंदाज करके खामोशी से ऊपर जाना चाहा। कहाँ? वो उसके सवाल पर ठिठकी थी, लेकिन उसके संजीदा तासुरात देखते हुए मुख्तसर बोली थी, नमाज़ पढ़ने जा रही हूँ। पढ़कर आ जाना, खाना अपनी मौजूदगी में लगवाना और बाद में कॉफ़ी भी खुद बनवा कर भिजवा देना। तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं। कॉफ़ी बनानी आती है ना? उसने महज सर अज़बात में हिलाने पर इत्तफाक किया था। पार्टी रात गए तक चलेगी। गेस्ट रूम को चेक करवा लेना। शायद मेरे एक दो दोस्त ठहर जाएँ। लाउंज में टीवी मौजूद है। तुम उसे देखते हुए अपना वक्त गुजार सकती हो। उसने अब भी महज सर ही हिलाया था। वो एक बार फिर उसके मलगजे होलिये पर नज़र डालता, नीचे उतरता चला गया था। वो उसे एक मुलाजमा की तरह ट्रीट कर रहा था। न जाने क्यों उसे इंसल्ट का एहसास हुआ था। हालाँकि हकीकत तो यही थी, वो अपने परगंदा ख्यालात को झटकती हुई कमरे में चली आई थी और फिर सब काम उसने अपनी निगरानी में करवाए थे। शकूर की और एक दो और मुलाजमों की खूब दौड़ें लग रही थी। ईशा की नमाज़ भी उसने लाउंज में ही पढ़ी, जहाँ वो पढ़ रही थी। उसके बाएँ जानिब बड़ी सी फर्श तक आती ग्लास विंडो थी, जिसका रुख स्विमिंग पूल की जानिब था। किसी तेज़ गाने की धुन पर झूमते हुए सैफी की नज़र उस खिड़की की जानिब उठी थी। पक्की मुल्लानी है। उसके दिल में यही ख्याल आया था और अपनी दोस्त नैना के किसी बेतुके मज़ाक पर यह कहा लगाकर उसका ख्याल झटक देना चाहा। सोफे पर बैठे बैठे अब उसे ऊँग आने लगी थी। वो रात जल्दी सोने की आदी थी। तभी शकूर कॉफ़ी का ऑर्डर लेकर आया था और उसके हाथ में खूबसूरत सा शॉपिंग बैग भी था। ये सैफ़ी बाबा ने भिजवाया है आपके लिए। उन्होंने अपनी दोस्त से कहकर आपके लिए कपड़े मंगवाए हैं। कह रहे थे कि इतने दिनों से एक ही जोड़ा पहन रखा है, आपको ज़रूरत होगी। दोपहर को मेरे सामने ही फ़ोन किया था। नॉन स्टॉप बोलते हुए शकूर ने दांत निकोसे थे। बैग उसकी जानिब बढ़ाया। उसने खामोशी से थाम कर वहीं करीब सोफे पर रख दिया और ख़ुद कॉफ़ी बनाने उठ गई। वो बैग लेने पर मजबूर थी। उसे वाकई एक जोड़े में गुजारा करना मुश्किल हो रहा था। कॉफ़ी वगैरह बनाकर उसने भिजवा दी थी। काका जान कब के अपने कमरे में चले गए थे। उनका क्वार्टर भी कोठी के करीब ही था। घुटनों में दर्द की वजह से वो इतनी देर तक काम नहीं कर सकते थे और उनकी तबीयत के पेश नज़र ही सैफ़ी ने महनम को रोक रखा था।
मुलाजमीन के साथ मिलकर उसने किचन का फैलावा समेटा था। सफ़िया बर्तन धोकर खुश करके उनकी जगह पर रखती जा रही थी और वो अपने ख़ानदानी किस्से भी सुनाती जा रही थी, जिसे महनम गैर दिलचस्पी से सुन रही थी। बाहर कुछ आवाज़ें उभरी थी और फिर मादूम हो गई थी। रात काफ़ी हो चुकी थी जब ही शकूर ने आकर सैफ़ी का नया हुक्म सुनाया था। सब जाकर सो सकते हैं। महानम शॉपिंग बैग लेकर अपने कमरे की जानिब चल दी थी, जब ही उसने सैफ़ी को अपने बेडरूम में जाते देखा, जो उससे दो कमरे आगे था। बख्तावर साहब तो नीचे वाले किसी कमरे में रहते थे। वो हार्ट पेशेंट थे और सीढ़ियाँ चढ़ने से परहेज़ करते थे। और आज तो वो सुबह से ही किसी मीटिंग को अटेंड करने इस्लामाबाद गए हुए थे। शायद कल उनकी वापसी थी। काका जान ने सुबह नाश्ते की टेबल पर उनकी गैर मौजूदगी की वजह बताई। उनकी सुबह पाँच बजे की फ़्लाइट थी। वो मुँह अंधेरे ही चले गए थे। बकौल काका जान के उनके कारोबार का सिलसिला काफ़ी वसी था और उसकी देखभाल में वो काफ़ी मसरूफ़ रहते थे। दरवाजे को अंदर से लॉक लगाकर उसने बेड पर बैग को रखते हुए खोला और जैसे जैसे वो कपड़ों को बाहर निकालती चली गई, गुस्से से उसका बुरा हाल होता चला गया। उस बदतमीज़ इंसान से ऐसी ही किसी बेहुदगी की उम्मीद की जा सकती थी। उसका दिमाग खोल कर रह गया था और दूसरे ही लम्हे वो तन फन करती सैफ़ी के कमरे का दरवाज़ा धाड़ से खोलकर उसके कमरे में मौजूद थी। वो जो सोफे पर आड़ा तिरछा बैठा हुआ था, उसे देखकर सीधा होकर बैठा। तुम इस वक्त यहाँ पर क्या कर रही हो? जाओ यहाँ से। मखमूर लहजे में वो बोला था। मुझे कोई शौक नहीं तुम्हारे कमरे में आने का। मैं तुम्हें तुम्हारी ये बेहुदा नवाजिश लौटाने आई हूँ। उसने बैग को फर्श पर फेंकते हुए नहायत ही गुस्से से कहा और मजीद बोली, आइंदा मेरे साथ इस किस्म की बदतमीज़ी करने का सोचना भी मत। मेरे हालात मुझे यहाँ पर रोके हुए हैं, लेकिन इसे मेरी कमज़ोरी समझने की गलती कभी मत करना। मैं कुछ और ना कर सकी तो अपनी जान तो दे ही सकती हूँ। मुझे अपनी इज़्ज़त, अपना वक़ार, अपनी जान से बढ़कर अज़ीज़ है। गुस्से में जो मुँह में आया वो बोलती चली गई थी। Just get out from my room. जवाब में वो गुस्से से चिल्लाया था और हाथ में पकड़ी बोतल भी सामने दीवार को दे मारी थी। महनम उसकी दहाड़ का जवाब उंगली उठाकर देने ही लगी थी। वो उसके रद्द अमल से डरी नहीं थी। यही साबित करने के लिए उसे एक दो और खरी खरी सुनाने के लिए रुकी थी। अंदर से वो उसके गुस्से से गायब ज़रूर थी। अपनी जगह से टस से मस ना होता देखकर वो जो गुस्से में खड़ा हो चुका था, एक दो कदम लड़खड़ाते हुए अपनी सुर्ख आँखों के साथ उसके करीब आया और उसका बायां बाजू दबोच कर उसे कमरे से निकालते हुए गुर्राया था। निकल जाओ मेरे कमरे से। महनम को के बारगी सूरत हाल का अंदाज़ा हुआ और वो फ़ौरन अपने कमरे में आकर उसे लॉक लगाकर अपने बेड पर आन बैठी थी। महनम को सैफ़ी की सुर्ख आँखों को याद करके झुरझुरी आई थी। पहली बार उसने किसी इंसान को नशे की हालत में देखा था उसे सैफ़ी से नफरत महसूस हुई थी और खौफ भी। नशे में इंसान अपने हवासों में कब रहता है? पूरा जानवर बन जाता है। और अगर वो उसके साथ कुछ ऐसा वैसा कर जाता, रात के इस पहर तो कौन था जो उसे बचाता? और वो तो फिर उसकी मनकूहा भी थी। बेशक वो दोनों दिल से इस कागज़ी रिश्ते को कबूल नहीं करते थे, लेकिन हकीकत तो यही थी। वो कप कपा कर रह गई थी और बेड के एक कोने में सिमट कर चादर सर तक ताने सोने की कोशिश करने लगी थी। नमाज़ अदा करने के बाद वो यूँ ही बड़ी सी ग्लास विंडो के सामने जाकर खड़ी हुई थी। नर्म नर्म सी दूधिया शहर में बाग का मंजर बेहद पुरसकून और दिल आवेज लग रहा था। तभी उसकी नज़र जॉगिंग करते सैफ़ी पर पड़ी। वो एकदम ताज़ा दम जॉगिंग में मसरूफ़ था। रात जिस तरह उसने ड्रिंक कर रखी थी, इस वक्त उसके अंदाज से ज़रा भी खुमार का शाइबा नहीं हो रहा था। रात का ख्याल आया तो रात वाला मंजर फिर उसकी याद में ताज़ा हुआ और वो झुरझुरी लेकर रह गई। नशा तो इंसान को जानवर बना देता है, अच्छे भले की तमीज़ खो देता है अच्छा भला इंसान भी। लेकिन रात वो जिस तरह गुस्से में बगैर सोचे समझे उसके कमरे में जाकर उसे वार्न करने गई थी, उसने उसकी बदतमीज़ी का कोई जवाब भी नहीं दिया था, बस उसे कमरे से निकाल बाहर किया। हालाँकि वो जितना उसे जानती थी वो फ्लर्ट और अय्याश नौजवान, ये तो उसके लिए सुनहरी मौका था। वो उससे फ़ायदा उठा सकता था, लेकिन उसने उसकी इज़्ज़त का मान रखा था। दिन की रोशनी में दिल उसे सैफ़ी के मुतालिक कुछ और ही बता रहा था, दिखा रहा था। अपने ख्यालात से घबरा कर वो नीचे किचन की जानिब चली आई थी। सभी लोग उठ चुके थे। काका जान हाथ में तस्बीह लिए शायद शायद कॉफ़ी बनाने का इंतज़ाम कर रहे थे। महानम आगे बढ़कर कॉफ़ी मग में फेंटने लगी। सफ़िया और शकूर भी आ चुके थे। रात देर तक काम करने के बायस दोनों ही थके और खामोश थे। शकूर, रहमों से कहकर स्विमिंग पूल के पास से सफ़ाई करवा दो। सैफ़ी बाबा ने अपने स्टूडियो जाना है, वहाँ की फ़ौरन सफ़ाई करवा दो पहले। काका जान ने ज़ेरे लब तस्बीह करते हुए शकूर को हिदायत दी और वो सर हिलाता हुआ चला गया। सैफ़ी बाबा वहीं पर नाश्ता करेंगे, कोई नई तस्वीर बनानी है? सफ़िया ने यूँ ही पूछा। एक बावर्ची, एक मुसव्विर भी है, असल में ये शख्स है क्या? ना चाहते हुए भी महानम फिर सैफ़ी के मुतालिक सोचने लगी थी। सर आ गए? दिल की आवाज़ को नज़रअंदाज करने के लिए उसने यूँ ही काका जान से बख्तावर साहब के मुतालिक पूछा। नहीं, शायद दोपहर तक आ जाएँगे। काका जान ने नफ़ी में सर हिलाते हुए जवाब दिया था। कॉफ़ी तैयार हो चुकी थी। शकूर, सैफ़ी बाबा के कमरे में कॉफ़ी दे आओ, वो कमरे में जा चुके हैं। काका जान ने किचन में आते शकूर से कहा। मैं भी कहूँ काका जान, सैफ़ी बाबा की तबीयत में यूँ ठहर कर बैठना तो है नहीं, वो कैसे यहाँ पर रुके हुए हैं? अब समझ में आया, उनका मूड तस्वीरें बनाने का होगा। शकूर ने यूँ ही तबसरा किया। हम्म, और अल्लाह करे कुछ दिनों तक बनाते रहें। काका जान ने फ़ौरन कहा था। चूँकि महानम को अब वहाँ पर अपने लायक कोई काम नज़र न आया, वो वॉक करती हुई हॉर्स ग्राउंड की तरफ चली आई थी। इस वक्त ग्राउंड में दो तीन घोड़े चक्कर लगा रहे थे। उनकी देखभाल करने वाले नौकर भी साथ थे। उसे ये सब देखना दिलचस्प लगा तो वो यूँ ही जंगले के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई।
कल मैंने नैना से तुम्हारे लिए कुछ लेडीज़ कपड़े लाने को कहा था। मेरा इस मामले में तजुर्बा ज़ीरो है और चूँकि वो ऐसे ही कपड़े पहनती है जिसे तुम बेखुदा नवाजिश कह रही थी, तो वो वैसे कपड़े ले आई। गलती शायद उसकी भी नहीं। मैंने उसे ये कहा था कि चंद लेडीज़ कपड़े लेकर आइएगा। वो समझी शायद मैं उससे शॉपिंग का कह रहा हूँ, तो वो अपनी मर्ज़ी के लिए अपने कपड़े ख़रीद लाई। पार्टी में वो मुझे कुछ कहना तो चाह रही थी, मगर मेरा ध्यान नहीं गया। आई थिंक वो शायद रात यहाँ स्पेंड करने का सोचकर नाइटी और शॉर्ट ब्लाउज वगैरह लेकर आई थी। उसके करीब आकर वो बिला तमहीद के बोला था और यूँ अचानक उसकी आवाज़ सुनकर वो उछली पड़ी थी और उसकी बात समझकर वो शर्म से सुर्ख हुई थी। एनीवेज, कपड़े मैं उसे भिजवा चुका हूँ और बता भी चुका हूँ कि कैसे कपड़े चाहिए। आई होप अब वो ऐसी कोई बेतुकी हरकत नहीं करेगी। दोपहर तक आ जाएंगे, चेक कर लेना। वो जिस तरह से आया था पूरी बात करके उसी तरह से पलट गया था। उसका रुख अब स्टूडियो की तरफ था। उसका दिल हर चीज़ से उचाट और बेजार हो गया, लिहाजा वो दोबारा अंदर की जानिब चली आई थी। नाश्ता करके वो यूं ही बेडरूम में चली आई थी। भूख वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अपनी मर्ज़ी से कहा, अपने सफ़र पे हम हैं, रुख हवाओं का जिधर को है उधर को हम हैं। लेकिन वो शाख से गिरे सूखे पत्तों की मानिंद तमाम उम्र हवाओं के रुख पर नहीं जीना चाहती थी। बाज़ औक़ात उसका बड़ा दिल चाहता वो फुप्पो से बात करे, लेकिन वो ऐसा ना कर पाती। उसे डर नहीं था, लेकिन वो फुप्पो के लिए कोई मुश्किल खड़ी नहीं करना चाहती थी और यकीनन वो कड़ी निगरानी में थी, वरना मौका देखकर वो खुद ही उसे फ़ोन कर लेती। फ़िलहाल वो उस बड़े से फार्म हाउस पर एक सड़े हुए खड़ूस से शख्स के साथ बेकार ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थी। ये उसके अंदर आते हुए राय थी। उसकी चाल सुस्त और धीमी थी। तभी उसके पीछे मुख्तार साहब भी दाखिल हुए। उन्हें देखकर उसे खुशगवार सी हैरत हुई। वो इतने अमीर कबीर और ग्रेसफुल शख्सियत थे, लेकिन गरूर और अपने अकड़ू बेटे जैसे कोई तासुर उनकी शख्सियत में ना थे। हमेशा उसे उनसे एक पुरशफ़क़त दोस्ताना तासुर मिलता था। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है बेटा? उनके सलाम में पहल करने पर वो कदरे शर्मिंदगी महसूस करते हुए उसने जल्दी से जवाब दिया था। वालेकुम अस्सलाम सर, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? फॉर्मेलिटी निभाई थी। बिल्कुल ठीक नहीं हूँ और उस वक्त तक नहीं हूँगा जब तक आप मुझे अंकल कहना शुरू नहीं करती। उन्होंने कदरे घूर कर जवाब दिया था। सॉरी अंकल। काका, एक कप कॉफ़ी पिला दीजिए। और बरखुरदार कहाँ पर है? लाउंज में सोफे पर बैठते हुए उन्होंने करीब आते काका जान से पूछा था। स्टूडियो में। उन्होंने खैर मकदमी मुस्कुराहट के साथ मुख्तसर जवाब दिया था और उन्होंने सर हिला दिया था। और बेटा क्या हो रहा है? वो फिर से महानम की जानिब मुतवज्जा हुए थे और करीबी सोफे पर बैठने का इशारा किया था।
बोर हो रही हूँ। आपने मुझे ऐसे ही यहाँ पर खाना पूरी की जॉब दी है। काका जान तो बहुत पहले और बहुत अरसे से इंतज़ाम संभाले हुए हैं। मेरे लायक तो कोई काम ही नहीं। उसने मुँह बसूरते हुए कहा, वो उनसे काफ़ी रिलैक्स होकर हर प्रॉब्लम शेयर करने लगी थी। तो आप जॉब मत करो, ये तो आपकी ज़िद के आगे मैंने कह दिया था। अच्छा मैं आपको आपकी जॉब की रिक्वायरमेंट्स बता देता हूँ। वो सीधे होकर बैठे और बोले, यहाँ पर मेरी एक लाइब्रेरी है, आपने किताबें पढ़नी है वहाँ। मालिक को बताना है कि आजकल के मौसम में कौन से इम्पोर्टेड फ्लावर्स की पैंट्री लगानी चाहिए और जब मैं यहाँ पर हूँ तो एक अच्छी सी कॉफ़ी मुझे बना कर देनी है। आई थिंक आपको कुकिंग पसंद है तो रोज़ाना अच्छी सी डिशेस बनानी है। मैं हूँगा तो लाजमी उस डिश की तारीफ़ होगी। उस सड़ू से उम्मीद बंद रखिएगा। ये रहा मेरा लैपटॉप, इसके ज़रिए आप नित नई डिशेस सीख सकती हैं, मालिक को बता सकती हैं प्लांट्स के बारे में, वगैरह वगैरह। इंटीरियर डेकोरेशन कीजिए। अगर मुझे टाइम मिला तो शतरंज खेलनी आती है। इतने सारे काम हैं तुम्हारी जॉब में करने के लिए। क्या तुम खुद को ना अहल साबित करना चाह रही हो ये सब ना करके? उनके शरीर और दोस्ताना अंदाज पर वो खुलकर मुस्कुराई थी। काका जान काफ़ी अरसे से इस मकान का इंतज़ाम बहुत अच्छे तरीके से संभाले हुए हैं, लेकिन ये घर तभी है जब इस मकान के दरो दीवार किसी खातून से आशना हो, जो कि बहुत सालों से नहीं। आखिरी बात उन्होंने कदरे संजीदगी से अदा की थी और वो सैफ़ी की वालदा के मुतालिक सवाल करते करते रुक गई। उसे ये सवाल कबल अज़ वक्त और पर्सनल लगा था। जब ही सैफ़ी भी अंदर आया था, उसके हाथ मुख्तलिफ़ रंगों से भरे हुए थे, जिन्हें वो कपड़े से साफ़ करता हुआ दाखिल हुआ था और सामने उन दोनों को देखने के बावजूद यकसर नज़रअंदाज करते हुए वो सीढ़ियाँ चढ़ता चला गया था। महानम को उसकी बदतमीज़ी खली थी और मुख्तार साहब के चेहरे पर एक तारीख सा साया उभरता देखा था। मैं अपनी नालायकी पर शर्मिंदा हूँ। वाकई बहुत सारे काम हैं मेरे करने के लिए। अभी मेरी जॉब क्या है? कॉफ़ी बनाऊँ या शतरंज खेलेंगे? माहौल पर अजीब सा तनाव छाया था। उसका असर ज़ाहिर करने के लिए वो मुस्कुरा कर बोली, कॉफ़ी पिला दे, शतरंज फिर कभी सही। मैं भी कुछ देर में ही शहर चला जाऊंगा। चीन से एक डेलीगेशन अब चीन से एक डेलीगेशन आया हुआ है। शाम को उनसे मीटिंग है। बस तुम दोनों को देखने चला आया था। और ये आप ले जाओ। इंटरनेट इंसान को ना अकेला होने देता है और ना बोर। उन्होंने करीब पड़े बैग की जानिब इशारा किया जो ड्राइवर उठा कर लाया था। थैंक्स, मैं कॉफ़ी बना कर लाती हूँ। लाइक ऑल्सो, चाहे लैपटॉप आज के इंसान को तन्हाई महसूस ना होने दे, लेकिन कॉफ़ी साथ लेकिन कॉफ़ी साथ नहीं पी सकता और मैं अकेली कॉफ़ी पीना पसंद नहीं करती। उसने उठते हुए बैग की जानिब इशारा किया और वो उसके एतमाद और जवाब पर खुश हुए थे और वो उनका ध्यान बटा गई थी। वो दोपहर के खाने का मेन्यू बना रही थी जब ही बाहर से किसी की बोलने की आवाज़ सुनाई दी और फिर शकूर ने बताया कि सैफ़ी बाबा के कुछ क्लाइंट्स थे, तस्वीर लेने आए थे और वो तो एक प्रोफेशनल पेंटर था।
ओ, तो वो एक प्रोफेशनल पेंटर था। वो भी बस यूँ ही अमीरजादों की तरह उल्टी सीधी लकीरें खींचकर खुद को शौकिया मुसव्विर ज़ाहिर करता होगा। वो अपने काम में मगन रही थी। आज उसका सिंधी बिरयानी बनाने को दिल चाह रहा था। सफ़िया को साथ लगाए वो किचन में मसरूफ़ थी। काका जान और शकूर फार्म हाउस में लगी सब्जियों का जायज़ा लेने गए थे। ये क्या है सैफ़ी बाबा? सफ़िया ने जल्दी से सैफ़ी के बड़े हाथ से रकम लेते हुए पूछा था। नज़र नहीं आ रहा, पैसे हैं। रहमू की बेटी की शादी करीब है, ये उसे दे आओ। पचास हज़ार है, कहना शादी की तैयारी करे, बाकी पैसे फिर दे दूँगा। शकूर को कहना कि बिरयानी में डालने के लिए फार्म हाउस से ताज़ा टमाटर, धनिया वगैरह तोड़ कर लाए। महानम उसकी गुफ्तगू पर चौंकी थी। अगरचे उसकी तरफ़ बैक किए हुए वो अपने काम में मसरूफ़ थी और अभी बिरयानी की तैयारी इब्तदाई मराहिल में थी। महज चावल और चिकन और चंद मसाला जात देखकर उसने अंदाज़ा लगा लिया था कि क्या बन रहा है। हालाँकि ये मुर्ग पुलाव की तैयारी भी तो हो सकती थी। बिरयानी में ही केवड़ा और छोटी इलायची डाली जाती है। उफ, पना है इस शख्स से। उसकी सोच को जैसे उसने पढ़ लिया था। ये जुमला उसे ही सुनाया गया था और फिर वो चला गया था। वाकई वो एक माहिर कुक था और कुकिंग का बेहद शौकीन, उसे बखूबी अंदाज़ा हो चुका था। बीबी जी, मैं ज़रा रहमू को दे आऊँ? सफ़िया ने उसे मुतवज्जा किया। रहमू कौन? महनम पूछे बिना ना रह पाई। माली है जी, आपको सब नौकरों से मिलवाया था ना, उसकी बेटी की शादी होने वाली है और अपने सैफ़ी बाबा हम गरीबों का बहुत ख्याल रखते हैं जी, हर एक की ज़रूरत की खबर रखते हैं। अभी पिछले दिनों जाकिर ड्राइवर है ना जी, उसके बेटे का अपेंडिक्स का ऑपरेशन था तो सारा खर्चा सैफ़ी बाबा ने उठाया था और महँगे अस्पताल में इलाज करवाया था। सफ़िया झट से बोली थी। तो तुम्हें ये पैसे क्यों दिए, खुद क्यों नहीं दे दिए रहमू को? महानम के जहन में उभरने वाले सवाल को उसने सफ़िया से पूछा था। ख्वामख्वाह मेरे सामने शो ऑफ कर रहा होगा, मदद करते हुए दूसरे हाथ को खबर नहीं होनी चाहिए, मगर ये खुद पसंद इंसान, महानम ने सोचा। काका जान या मेरे ज़रिए ही देते हैं, उन्हें अपने सामने झुका हुआ सर, वो क्या कहते हैं, एहसान मंद नज़र आना अच्छा नहीं लगता। शुरू से ही ऐसा करते हैं जी, जब उनकी कोई तस्वीर बिक जाती है तो बाज़ दफ़ा वो भी सारी रकम यूँ ही किसी की हाजत पूरी करने के लिए दे देते हैं। अल्लाह उनको खुश रखे, हम गरीबों का बड़ा ख्याल करते हैं जी। सफ़िया ने उसकी सोच की नफ़ी करते हुए बताया था और अब की दफ़ा वो खामोश ही रही थी। मैं जी ये रहमू को दे आऊँ और टमाटर वगैरह भी ले आऊँ? सफ़िया ने इजाज़त तलब अंदाज में पूछा और उसने सर हिलाकर इजाज़त दे दी थी। बिरयानी बहुत लजीज थी, उसके हाथ में बहुत लज्जत थी, हर किसी ने तारीफ़ की सिवाय उस खड़ूस के। वो खामोशी से खाना खाकर उठ गया था। अंकल मुख्तार और काका जान ने उसके खाने की बेहद तारीफ़ की, लेकिन न जाने क्यों वो सैफ़ी की जानिब से मुंतज़िर थी कि वो बिरयानी के मुतालिक कोई तारीफ़ी जुमला बोलेगा, लेकिन वो उससे तारीफ़ क्यों सुनना चाहती थी। शायद वो खुद एक अच्छा कुक था, न जाने दिल उसकी दलील पर मुतमईन क्यों नहीं हुआ था।
इल्यूजन सिर्फ़ मादी चीज़ों के तो नहीं होते, इंसान और उनकी शख्सियत के मुतालिक भी आपको इल्यूजन हो सकते हैं। बज़ाहिर जैसे हम समझ रहे होते हैं, असल में वो होता नहीं। सैफ़ी के मुतालिक वो जितना जान पाई थी, उसकी नापसंदीदगी में नुमाया कमी वाक़ हुई थी। ऐसा नहीं था कि वो उसके मुतालिक कुछ जानकर और करीबी मुशाहिदे की बिना पर अपनी राय तब्दील कर गई थी, लेकिन दिल उसके मुतालिक सोचने लगा था और अपने एहसास से बाखबर होकर वो वो कदरे परेशान थी। बस ऐसी ही उल्टी सीधी सोचे सोचते हुए दोपहर को नैना के ड्राइवर के हाथ आए गए, हाथ आए गए शॉपिंग बैग में से कपड़े निकाल कर देखते हुए उसने चार पाँच कमीज़ शलवार सूट देखे थे। जदीद तराश खराश के बुटीक से लाए गए वो नहायत ही खूबसूरत, दीदा जेब मलबूसात थे। उसे सैफ़ी का ड्रिंक किए हुए का मंजर याद आ गया था। कैसे उसने उसे कमरे से निकाल दिया था? वो नफ्स का गुलाम नहीं था, वो जान चुकी थी और उसकी यही पहली खूबी उसे अच्छी लगी थी। कपड़ों को समेट कर वो जल्दी से सोने के लिए लेट गई, तमाम ख्यालात को झटकते हुए। एक पल को तो वो ठिठका था, मगर फिर जल्द ही अपने एहसासात पर काबू पाकर नाश्ता करने में मसरूफ़ हो गया था। बहुत प्यारी लग रही है हमारी बेटी, अंकल ने उसके निखरे रूप को सराहा था। दरअसल उसने सैफ़ी के मंगवाए कपड़ों में से बुटीक का एक सूट जेब तन कर रखा था। ये नेवी ब्लू कलर का सूट था, जिस पर मुख्तलिफ़ रंगों के गुलाब के फूल काढ़े गए थे और साथ में सतरंगी दुपट्टा था, जिसको उसने हमेशा की तरह सलीके से सर पर जमाए रखा था। अंकल के तबसरे पर वो झीपी थी और जल्दी से नाश्ते से फारिग होकर किचन में चली आई। अंकल अपने ऑफ़िस चले गए थे। अभी वो दोपहर का मेन्यू सेट कर रही थी काका जान के साथ मिलकर, जब सैफ़ी आया था। बिना कुछ कहे वो कैबिनेट्स चेक कर रहा था। काका जान अब उसकी जानिब मुतवज्जा थे। शाम को कुछ दोस्त आ रहे हैं। मेरा इरादा सीख कबाब, अफ़गानी कोरमा और फ्रूट सैलड बनाने का है। बारबेक्यू का इंतज़ाम तो लाजमी ही होगा। हम्म मसाला जात तो तकरीबन है ही। चंद एक चीज़ें मिसिंग हैं, मैं लिस्ट बना देता हूँ, जाकिर से कहिएगा सामान ले आए। और ज़रा शाम को स्टूडियो के पास ही दावत का इंतज़ाम करवा दीजिएगा। मैं ज़रा कार्लिस को देखने जा रहा हूँ। मुड़कर उसने काका जान को मुखातिब करते हुए सबसे कहा था और वो इस बात में सर हिलाते हुए चले गए थे। याद आया, मोरो को वैक्सीन करवा दी गई है और हिरन का पिंजरा अपनी मौजूदगी में साफ़ करवाइएगा, मुझे साफ़ नहीं लगा। सवाल के साथ एक और हिदायत मिली। जी सैफ़ी बाबा, मैं कल ही करवाती हूँ और सफ़ाई मैं करवा दूँगा, काका जान जल्दी से बोले थे। थैंक यू काका जान, वो उनको बहुत एहतराम देता था। शकूर, कुकिंग मैं खुद करूँगा। दोपहर के बाद आज किचन की तफसीली सफ़ाई कर लेना। कदरे परे खड़े शकूर को भी हिदायत जारी की गई थी और फिर वो पलट गया था। न जाने महानम को अपना यूँ इग्नोर होना अच्छा नहीं लगा था। बददिल सी होकर वो लाइब्रेरी चली आई थी और इतनी मालूमाती और नायाब किताबें देखकर छाई बेजारी उड़नछू हो गई थी।
राजा गिद्ध को शेल्फ से निकालकर पढ़ने में महव हो चुकी थी और फिर वो किताब पढ़ने में ऐसी मगन हुई कि वक्त गुजरने का ख्याल ही ना रहा। नावल इतना खूबसूरत और जानदार था और फिर तख्लीक की परवाज़ बेहद बुलंद होने के बावजूद ज़मीन से जुड़ी हुई थी। वो पढ़ने में मगन थी जब कोई तेज़ी से लाइब्रेरी में दाखिल हुआ था। वो जो आरामदेह हालत में बैठी हुई थी, सामने उसे आता देखकर तेज़ी से खड़ी हुई थी। चंद बेपरवाह लटें चेहरे का अहाता किए हुई थी। लंबी मोटी चोटी बाएँ कंधे से आगे झूलती हुई उसके लापरवाह हुस्न को बढ़ावा दे रही थी। ओह, मुझे इल्म नहीं था कि आप यहाँ पर हैं। उसकी बौखलाहट देखकर शायद उसने तबसरा किया था और किताबों की जानिब बढ़ गया और वो किताब हाथ में पकड़े खामोशी से बाहर निकल गई थी। सैफ़ी ने मुड़कर उसे बाहर जाते देखा और अपनी मतलूबा किताब हाथ में पकड़े उसी कुर्सी पर आन बैठा। उसकी हल्की सी गरमाइश ने चंद लम्हे किसी और वजूद के यहाँ होने का एहसास दिलाया था और न जाने क्यों सैफ़ी के लबों पर धीमी सी मुस्कान उभरी थी। काका जान ने इतला दी थी कि अंकल मुख्तार मीटिंग अटेंड करने के सिलसिले में शहर से बाहर गए हैं। काम कुछ खास नहीं था, वो अपने कमरे में चली आई थी और किताब पढ़ते पढ़ते ही सो गई। रात पार्टी कैसी रही और सैफ़ी ने किचन में क्या कुक किया, इसके बारे में जानना उसके लिए ज़रूरी नहीं था। सुबह उठकर फजर की नमाज़ अदा करने के बाद वो अपने मामूल के मुताबिक किचन में चली आई, जहाँ पर सिर्फ़ सफ़िया मौजूद थी। बाकी सब कहाँ पर हैं? सैफ़ी बाबा तो बाहर वर्जिश कर रहे हैं, देर से सोए थे तो देर से ही उठे हैं, शायद स्विमिंग कर रहे हैं। शकूर भी वहीं पर है। सफ़िया ने दांत निकालते उसके सवाल का जवाब दिया और स्विमिंग को अपने लहजे में अदा किया। मैंने काका जान के मुतालिक पूछा है, माहनम ने संजीदा तासुरात से कहा। वो तो जी सैफ़ी बाबा के कुछ दोस्त गेस्ट रूम में ठहरे हैं, शायद उधर ही होंगे। रात देर तक पार्टी चली, सबने पी कर खूब शोर मचाया। तौबा जी तौबा, बाबा तो खुद इतने अच्छे हैं, मगर उनके दोस्त तो ये सब आवारा लफंगे और छिचोरे हैं। मेहमानों के लिए भी नाश्ता बनेगा, उसकी तैयारी कर लो। उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए महानम ने कहा था। मेहमान कितने जी? एक लड़की है जो इधर है और एक शायद सैफ़ी बाबा का दोस्त है जो स्टूडियो में ठहरा है। आपके होते वो अपने दोस्तों को घर के अंदर आने की इजाज़त नहीं देंगे, तभी तो पार्टी अब बाहर स्टूडियो के पास होती है, वरना तो यहाँ घर में ही खूब हल्ला गुल्ला होता था जी। सफ़िया को बहुत ज़्यादा बोलने और हर किस्म की मालूमात देने का बेहद शौक था। सैफ़ी और इस किस्म की अखलाकी तदबीरें, वो तंजिया अंदाज में सोच रही थी। कोई शक? अब उसके दिल ने जवाब दिया था। हम्म, मुख्तसर जवाब देती वो बाहर निकल आई थी जब एक लड़की किसी कमरे से बरामद होकर उसके साथ उसकी जानिब आती नजर आई। चूँकि वो उसे देख चुकी थी और उसकी जानिब आ रही थी, जब ही महानम को रुकना पड़ा।
ए सुनो, एक कप कॉफ़ी बना दो। वो शायद उसे कोई मुलाजमा समझ रही थी। अंदाज काफ़ी इस्तेहकाक भरा था और होलिया काबिल एतराज़। स्ट्रेटनिंग किए खुले बेतरतीब बाल, स्लीवलेस टॉप और बारीक ब्लैक टाइट्स पहने अपने हर आज़ा को नुमाया किए हुए थी। टॉप का गला आगे पीछे से काफ़ी खुला था। उसका हुलिया देखकर महानम नज़रें झुका कर रह गई। वो जान चुकी थी कि रात जो सैफ़ी के दोस्त यहाँ रुक गए थे, ये उनमें से एक है। महानम उस लड़की को सैफ़ी की दोस्त के रूप में देखकर एक बार फिर उसके मुतालिक अच्छी राय कायम करते करते रह गई थी। तुम कौन हो? हाय, ये ड्रेस तो मैंने सैफ़ी के कहने पर भिजवाए थे। वो अपनी मुलाजमों के लिए भी ऐसी शॉपिंग करता है। कतरे लड़खड़ाते उसने कहा था, वो शायद अभी भी पूरी तरह अपने हवासों में नहीं थी। ये जी सैफ़ी बाबा की बीवी हैं। चंद दिन पहले ही सादगी से निकाह हुआ है। बड़े साहब की भांजी हैं। रुखसती अभी नहीं हुई। खूब धूम धड़क्के से रुखसती होगी। फिर आप सब लोग दावत में बुलाए जाएँगे। सफिया जो उनकी आवाज़ें सुनकर पास चली आई थी, महानम को मुलाजमा कह देना उसे बहुत बुरा लगा था। तभी झट बोली थी और महानम उसकी जल्दबाजी पर बस उसे घूर कर रह गई थी। व्हाट? तुम्हारा दिमाग ठीक है? सैफी ने शादी कर ली, वो भी इस मुल्लानी से? सर पर सलीके से ओढ़े दुपट्टे को निशाना बनाते वो चिल्लाई थी। उसे इस खबर ने अच्छा खासा शौक लगाया था। मुनी मुनी आँखें हद से ज़्यादा खुल चुकी थी। वो तो शादी के नाम से भागता था। मैं उल्लू की पट्टी दो साल से उसके पीछे ख्वार हो रही हूँ। सैफी सैफी, ये नौकरानी क्या बकवास कर रही है? ये मिडिल क्लास की लड़की तुम्हारी वाइफ है? तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? दो साल से तुम्हारे पीछे मैं ख्वार हो रही हूँ। हर बेहतरीन रिश्ता ठुकरा कर तुम्हारी मिन्नतें कर रही हूँ कि मुझसे शादी कर लो, मगर तुम्हारा एक ही जवाब है कि औरत ज़ात पर एतबार नहीं, बस दोस्ती की हद तक ठीक है, शादी नहीं, कभी नहीं। और अब इससे शादी? ओह, आई गॉट इट, तुमने ड्रिंक की होगी और इसने तुम्हें फंसा लिया होगा, फिर ब्लैकमेल करके निकाह करवा लिया होगा। शक्ल से ही घुन्नी लग रही है, मगर तुम तो ड्रिंक में भी आवाज़ नहीं खोते। कितनी बार इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहा, मगर तुम हर बार दामन बचा गए। और अब शादी? I can't believe it. एक ड्रिंक का असर, ऊपर से सफिया के मुँह से महानम का तारुफ सुनकर वो लड़की तो गोया सदमे और हैरत से पागल हो गई थी। सैफी जो टावल कंधे पर रखे महज लॉन्ग कैपरी में अंदर आ रहा था, उसे देखते हुए वो ऑल फॉल बकती चली गई। जस्ट शट अप नैना, क्या बकवास कर रही हो? शी इज़ माई वाइफ और मैंने पूरे होशो हवास के साथ इससे निकाह किया है और इसने भी अपनी नुस्वानियत की तजलील करके किसी भी तरह मेरी कुर्बत हासिल करने की कोशिश नहीं की और मुझे ये इसी होलिये में दिलो जान से कबूल है। और अब तुम्हारा मुँह मैं तोड़ दूँगा अगर तुमने एक लफ्ज़ भी मज़ीद मेरी बीवी के मुतालिक कहा। काका जान, सुलेमान स्टूडियो में ठहरा हुआ है, उसे कहिए अभी और इसी वक्त इसे यहाँ से लेकर चला जाए। सैफी ने महानम के सामने खड़े होते हुए गुर्राते हुए कहा था।
महानम इस सारे हंगामे पर हैरान परेशान खड़ी रह गई थी। और अब मैं तुम्हारी शॉपिंग किए गए कपड़े भी अपनी बीवी के तन पर देखना पसंद नहीं करूँगा। आखिरी जुमले पर ज़ोर देते हुए वो बोला था, इस इंसल्ट को मैं भूलूँगी नहीं। I will not forget this वो चिल्लाई थी। जस्ट गेट लॉस्ट सफिया, बाहर का रास्ता दिखाओ इसे। काका जान तो पहले ही बाहर निकल गए थे, सैफी के कहने पर। उसकी बेहुदा बातें सुनकर महानम को लगा, जैसे वो झुलसती धूप में खड़ी थी और फिर सैफी उसके आगे आन खड़ा हुआ और उसे साय का एहसास हुआ था। उसके तवाना वजूद से वो नज़रें चुरा गई थी। गंदे हाथ मत लगाना मुझे, यू. सफिया को गाली देती वो लड़की लड़खड़ाती हुई बाहर चली गई और सैफी धप धप करता दो सीढ़ियाँ फलांगता अपने कमरे की जानिब चला गया। वो जहाँ की तहां खड़ी रह गई थी। वजूद का बोझ उठाना मुश्किल हो रहा था। करीबी सोफे पर वो बेजान सी होकर ढह गई। कितने घटिया इल्ज़ाम लगाए थे उस बेहुदा लड़की ने। आप वो कपड़े सफिया को दे दीजिएगा। आपके लिए मैं खुद शॉपिंग करके लाता हूँ। आंसुओं से लबरेज महानम की बादामी आँखें देखकर वो करीब आकर बोला, लिबास तब्दील हो चुका था। ब्लू जीन्स पर सफ़ेद टी शर्ट पहने और हाथ में कार की चाबी थी। सैफी बाबा, बड़े साहब ने अभी आपको बाहर जाने से मना किया है। शकूर ने डरते डरते हालात की संगीनी से आगाह करना चाहा। महानम अब भी दुख के ज़ेर असर खामोश बैठी थी। शिट, तुम्हें या तुम्हारे बड़े साहब को लगता है कि मैं उसके मैं इस चूहे दान में दुश्मन के डर से बैठा हूँ? सैफी शकूर पर उलट पड़ा और तेज़ी से बाहर निकलता चला गया। काका जान, सैफी बाबा चले गए हैं। मैंने रोकना चाहा, लेकिन वो बहुत गुस्से में थे। शकूर ने काका जान को देखते ही इतला दी और काका जान बेहद परेशान हो गए। शकूर, गार्ड से कहो फ़ौरन सैफी बाबा के पीछे जाए। उन्होंने फ़ौरन शकूर को दौड़ाया और ख़ुद परेशान से अंदर चले आए थे। फिर वो मुख्तार साहब को फ़ोन करने लगे और सारी सूरत हाल से आगाह करने लगे। जी अच्छा फ़ोन रखते हुए वो बोले थे। बड़े साहब मीटिंग निपटा कर आ चुके हैं और अब इधर ही आ रहे हैं। अल्लाह करे सैफ़ी बाबा उन्हें रास्ते में ही मिल जाएँ और उनकी बात मानकर वो वापस आ जाए। दुश्मन के शर से बचाना मेरे मौला, वो लोग घात लगाए होंगे, मैं जानता था। वो ज़्यादा दिन यहाँ रुकेंगे नहीं। एक तो मीटिंग की मसरूफियत और फिर वो बिटिया की परेशानी के ख्याल से यहाँ पर थे, वरना जितना गर्म उनका खून है, किसी से डर कर वो यूँ बैठने वाले नहीं हैं। काका जान टहलते हुए बड़बड़ा रहे थे। महानम के चंद लम्हों के लिए सदमे से उसके हवास मफलूज होकर रह गए थे। न जाने कितना वक्त गुजर गया था। जब ही लाउंज में पड़ा फ़ोन चिंगाड़ा था। न जाने क्यों उसकी आवाज़ बड़ी मनहूस लगी थी उसे। वो अभी तक सोफे पर एक ही पोजीशन में बैठी हुई थी। काका जान ने फ़ौरन रिसीवर उठाया था और फिर उनके खदशात की तस्दीक हो गई थी। रिसीवर छूटते छूटते बचा था उनके हाथ से। चेहरे की रंगत यकदम सफ़ेद पड़ गई थी। जी हम आ रहे हैं। बस यही सरसराती आवाज़ बरामद हुई थी उनके मुँह से।
बिटिया रानी, बड़े साहब का फ़ोन था। सैफ़ी बाबा को गोलियाँ लगी हैं। हमें फ़ौरन शहर के अस्पताल रवाना होना होगा। काका जान ने महानम के करीब आकर इतला दी। उनकी आवाज़ गुलूगीर थी और महानम घबरा कर सोफे से उठ खड़ी हुई थी। उसे अपनी जान जिस्म से निकलती महसूस हुई थी। मगर क्यों? इसका जवाब सोचने और देने का वक्त नहीं था। वो लोग उसी वक्त गाड़ी में रवाना हो गए थे। पीछे गार्ड्स की गाड़ी भी थी। तमाम रास्ते काका जान और महानम के लबों पर सैफ़ी बाबा की जान बचने की दुआएँ थी। गोलियाँ किसने चलाई थी, वो बहुत अच्छी तरह से जानती थी। वो एक छोटा सा प्राइवेट अस्पताल था, लेकिन अंदर से तमाम जदीद सहूलियात से आरास्ता था। ऑपरेशन थिएटर के बाहर मुख्तार साहब भी मिल गए थे, जिनके चेहरे में जर्दी खुली हुई थी और वो सदियों के बीमार नज़र आ रहे थे। पाँच गोलियाँ लगी हैं, ऑपरेशन हो रहा है। उनके करीब आने पर वो बस इतना ही बोल पाए थे। महनम का दिल धड़कना भूल गया। एक पल को वो उनसे नज़रें भी ना मिला पा रही थी। आज उनका बेटा मौत और ज़ीज़ की कश्मकश में उसकी वजह से था। तभी एक इंस्पेक्टर उनकी जानिब आया था और हादसे के मुतल्लिक तशवीश करने लगा। इंस्पेक्टर साहब, मुझे किसी पर शक नहीं। वैसे भी एक इत्तफाकी हादसा है। सैफ़ी शिकार पर ले जाने वाली अपनी बंदूक साफ कर रहा था, इस बात से बेखबर कि वो लोडेड है। बस फिर ना जाने क्या हुआ कि गोलियाँ चलती ही चली गईं। मुख्तार साहब ने इंस्पेक्टर के सवालात के जवाब में ये कहकर महानम को हैरान परेशान कर डाला था। वो सब जानते थे कि ये गोलियाँ चचा अख्तियार ने ही सैफ़ी को जान से मारने के लिए चलवाई हैं, लेकिन उस पर शक तो क्या, उन्होंने सिरे से ही बयान बदल डाला था। वो इतने असर रसूख वाले थे कि बड़ी आसानी के साथ इस केस को पाए तकमील तक पहुंचाकर चचा को सज़ा दिलवा सकते थे, मगर वो तो कुछ और ही कह रहे थे। महानम को बिल्कुल समझ ना आया कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, आखिर क्यों? लेकिन सर, इंस्पेक्टर ने कुछ कहना चाहा। आपको जो भी लगे, इन सबसे बालातर इसे हादसा ही समझा जाए और बस, और यकीनन आप ये काम बखूबी कर लेंगे, मुख्तार साहब ने बारौब अंदाज में कहा। और वो जो समझाना चाह रहे थे इंस्पेक्टर समझ गया था। यकीनन वो उनसे अच्छी तरह वाकिफ़ था, जब ही इतने मुअद्दब अंदाज में पेश आ रहा था। जी सर, मैं समझ गया हूँ, हो जाएगा। बस जब सैफ़ी बाबा होश में आएंगे उनका बयान रिकॉर्ड करके ये केस ख़त्म कर दिया जाएगा। इंस्पेक्टर ये बात कहकर उनसे हाथ मिलाकर चलता बना। अंकल, आपने असल बात क्यों छुपाई? महानम पूछे बिना न रह पाई थी। मैं जानती हूँ, बल्कि हम सब जानते हैं कि ये काम चचा के सिवा कोई नहीं कर सकता। उनके खिलाफ गवाही मैं दूंगी, लेकिन यूं करके तो हम उन्हें और शेयर कर देंगे। वो हमें कमज़ोर समझकर और शह पा जाएंगे। वो मज़ीद बोली थी। वो बेहद मुस्तरिब थी।
मैंने किसी वजह से ये सब किया है। थाना, अदालत और फिर मीडिया इस बात को बहुत उछालेंगे। उनके हाथ चंद दिन कमाने का बेहतरीन ज़रिया निकल आएगा और मैं अपने घर की इज़्ज़त और तुम्हें रुसवा नहीं कर सकता। सैफ़ी भी ऐसा हरगिज़ नहीं चाहेगा। और फ़िलहाल तुम्हारे चचा शेर हुए हैं या नहीं, मैं अभी इस बात को सोच नहीं पा रहा। बस मेरा सैफ़ी बच जाए, फिर देख लेंगे। तुम फ़िक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। आखिर में उसके सर पर दस्ते शफ़क़त रखते हुए उन्होंने कहा था और उसने खुद को उनके एक और एहसान के तले दबे महसूस किया था। उसकी आंखें फिर से अश्कबार हुई थीं। वो तीनों काफ़ी देर ऑपरेशन थिएटर के करीब रखे सोफों पर खामोश बैठे थे। वक्त कछुए की चाल चलता उनके इज़्तिराब में इजाफा कर रहा था। अस्पताल में अपनी नौइयत की गहमा गहमी थी। नर्सेज, डॉक्टर्स और मरीजों का आना जाना लगा हुआ था, लेकिन वो तीनों जैसे कुदरत के रिमोट से स्टॉप कर दिए गए थे, सिवाय आंखों के जिनसे वक्तन फ़वक्तन आंसू रवा थे। काका जान और मुख्तार साहब की तो समझ आती थी, लेकिन महानम का भी पूरा वजूद आंसू बन चुका था। इतने तकलीफ दे माहौल में दिल पर होने वाली वारदात ने उसे गुमसुम कर दिया था। ना चाहते हुए भी वो अनचाहा शख्स उसकी चाहत बन गया था। दिल के इंकशाफ ने उसे हैरान परेशान कर डाला था और अब दिल उसके जुदा होने के खौफ से सहमा हुआ था। वक्त न जाने कितना गुजर चुका था जब डॉक्टर सिद्दीकी ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकले थे। मुख्तार साहब बेइख्तियार उठकर उनकी जानिब आए थे। गोलियां निकाल दी गई हैं, लेकिन खून बहुत ज़्यादा बह चुका है और ज़ख्म भी काफ़ी गहरे हैं। ये बारह घंटे बहुत अहम हैं। बारह घंटे के अंदर अगर उसे होश आ जाता है तो हम उसकी ज़िंदगी की उम्मीद कर सकते हैं। दवा का काम हो चुका, अब दुआ कीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह वो करम कर देगा। सिद्दीकी साहब ने मुख्तार साहब के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा था। अभी कुछ देर बाद उसे आईसीयू में शिफ्ट कर दिया जाएगा। फ़िलहाल आप लोग उसे बाहर से देख सकते हैं, फिर बारी बारी जाइएगा, लेकिन अभी नहीं। तसल्ली देते हुए वो आगे बढ़ गए थे। मुख्तार साहब की टांगों ने जवाब दे दिया था। काका जान जो खुद भी बेजान हुए थे, उनका हाथ थामकर सोफे पर आन बैठे। मैं रास्ते में था जब अख्तर बॉडीगार्ड का फ़ोन आया कि सैफ़ी की गाड़ी पर गोलियों की बौछार की गई है। वो चूंकि थोड़ी देर से निकले थे, इसीलिए उनकी गाड़ी कदरे पीछे थी। उनके पहुंचने तक दुश्मन अपना वार करके फरार हो चुका था। ये गैर आबाद जगह थी, यकीनन वो उसका पीछा कर रहे थे। मैंने ही अख्तर को सिद्दीकी के अस्पताल पहुंचने का कहा। ये मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। मेरे पहुंचने तक ऑपरेशन शुरू हो चुका था। काका जान, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊंगा। मुख्तार साहब बताते हुए आखिर में रो पड़े। कुछ नहीं होगा उसे, वो ज़िद्दी है, लेकिन उसका दिल बड़ा नर्म है, हमें ये छोड़कर नहीं जा सकता। जानता हूँ मैं अपने सैफ़ी बाबा को, अल्लाह करम करेगा। काका जान गुलूगीर लहजे में बोले थे और महानम बस चुपचाप बैठी रह गई थी।
अंकल, ये सब मेरी वजह से। ना बच्चे, ना। तकदीर के लिखे को कभी अपने खाते में नहीं डालते। बस तुम उसके लिए दुआ करो। मैं तुम्हें कभी कसूरवार नहीं समझता और ना समझूँगा। ऐसे मत सोचो। वो फ़ौरन उसकी बात काट कर बोले थे। बारी बारी जाकर वो उसे आईसीयू में देख आए थे। महनम में हिम्मत नहीं थी उसका सामना करने की। उस झगड़ालू, ज़िद्दी और खुदसर इंसान को यूँ बेबस, बेखबर देखने का हौसला उसमें ना था। न जाने वो उसका सामना नहीं कर पा रही थी या फिर खुद का सामना करने से बचना चाह रही थी। वो तुमसे बेहद मोहब्बत करता है। उनके जुमले ने महानम को चौंका दिया था। बेयकीन नज़रों से उसने उन्हें देखा था। शायद उसे सुनने में गलती हुई थी। यही सच है बेटा, वो तुमसे बहुत पहले से मोहब्बत करता है। तुम वो वाहिद औरत ज़ात हो जिसे उसने दिल से चाहा और उसकी चाहत को अपने दिल में छुपा कर रखा। लेकिन इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपते। मुख्तार साहब बेहद अपसेट थे। सोफे पर बैठे अफसुर्दगी से बोले थे। काका जान उनके लिए चाय लेने गए थे। रात का दूसरा पहर शुरू हो चुका था। गहमा गहमी में काफ़ी कमी वाक़ हुई थी। वो जो दिल में उसकी ज़िंदगी के लिए दुआ गो थी, मुख्तार साहब के मुँह से अदा होने वाले जुमलों पर साकित और बेयकीन सी बैठी थी। एक रात वो हद से ज़्यादा ड्रिंक किए घर आया था। मैं और काका वहीं मौजूद थे। जब वो सीधा किचन गया और छुरी से अपने हाथ पर कट लगाने लगा, उस पर अजीब सा जुनून तारी था। हर कट पर बस वो यही बड़बड़ा रहा था कि ये हाथ उस पर उठा कैसे? मैंने सबके सामने उसके नाजुक गाल पर थप्पड़ कैसे दे मारा? मैंने और काका जान ने उसे बड़ी मुश्किल से काबू किया था। हवास खोते खोते भी बस वो यही कह जा रहा था I love you I love you Mahnam I just love Mahnam. हम दोनों ने भूल कर भी उससे इस बात का ज़िक्र नहीं किया, क्योंकि मुझे डर था कि वो अपने खौल में सिमट ना जाए, मोहब्बत से मुनकर ना हो जाए। फिर उस रात तुम दोनों से अचानक फार्म हाउस पर मुलाकात हुई। तुम्हारी आप बीती सुनी और मैंने आनन फानन तुम दोनों का निकाह कर देने का फैसला किया। इससे बेहतरीन मौका शायद ना मिलता, वरना तो वो कभी भी शादी ना करता। उस रात अपनी जान को ख़तरे में डालकर वो महज आसिम का एहसान उतारने तुम्हें लेने गया था। शहर वाली कोठी में जो नौकर रहता है, उसने बताया था कि किसी का फ़ोन आया था, जिस पर सैफ़ी बाबा ने पहले इनकार किया। फिर एकदम ज़ोर से बोले, क्या मानम इंतज़ार कर रही है? और फिर तुम्हारी परेशानी में ही वो तुम्हें लेने गया था। हालाँकि उस वक्त तुम्हारे इनकार पर उसकी हालत कैसी हो गई थी, वो उसने कभी ज़ाहिर नहीं होने दी। तुमसे ज़्यादा मैंने उसके गिर्द घेरा तंग किया और निकाह के बाद भी तुम्हें वहीं रखा। फार्म हाउस पर रहने की तजवीज़ थी। ये उसकी मोहब्बत ही है जो तुम्हारी फ़िक्र में इतने दिनों से फार्म हाउस पर है, वरना बुज़दिलों की तरह घर में छुपने का वो सोच भी नहीं सकता। वो तुम्हें चाहता है, तुम्हारी फ़िक्र करता है, लेकिन इसका एतराफ़ वो कभी नहीं करेगा। प्लीज़ बेटा, अब उसे रोक लो। मेरी तो वो कभी नहीं सुनेगा, लेकिन तुम्हारी पुकार उसे रोक लेगी।
वो फूट फूट कर रो दिए थे और महानम के आंसू भी तेज़ी से बहने लगे थे। आज शौक का दिन था, इनके शफात का दिन था। दिल के इकरार ने उसे हैरान कर दिया था और अब अंकल मुख्तार के इंकशाफ ने बेयकीन हैरत से दो चार कर दिया था। काका जान चाय ले आए थे, लेकिन महानम का दिल किसी भी खाने पीने की चीज़ को देखने का भी नहीं कर रहा था। डॉक्टर सिद्दीकी राउंड पर थे, ख़ास तौर पर सैफ़ी की कंडीशन चेक करने आए थे, लेकिन उनके चेहरे पर छाई संजीदगी उन तीनों को आराम नहीं दिला पाई थी।
So listeners, this was the end of the Chahat Ke Rang episode number four. जल्द मिलते हैं एपिसोड नंबर फाइव के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।